यार ये बड़ा मस्त पर्सपेक्टिव डब्ल्यू डब्ल्यू का मुझे लगा। उन्होंने ना अभी एक पूरा सैमी जेन का व्लॉग डाला हुआ है एलिमिनेशन चेंबर से पहले का और एलिमिनेशन चेंबर के बाद का, यानी कि क्या चल रहा है उनकी पूरी लाइफ में। और सैमी जेन को हमने कभी ऐसे देखा नहीं होगा कि वो अपनी वाइफ को दिखा रहे हैं, वो अपने बच्चे को दिखा रहे हैं, लेकिन इस व्लॉग में मजा आ रहा है ऐसे देख के और रियल लाइफ से इंट्रोड्यूस हो रहे हैं सैमी जेन की। पता नहीं बड़ी होलसम सी लगी मुझे। Okay hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. Welcome है गाइस आपका Voice Of Wrestling के 75वें एपिसोड में। एक मैंने कम्युनिटी टैब पे अनाउंसमेंट वाली वीडियो डाली थी, ह्यूज नहीं पोस्ट डाली थी ह्यूज ह्यूज, उसमें एक बंदे ने ट्रोल कर दिया था क्योंकि उसमें मैंने वॉइस ओवर वीडियो बनाई थी Voice Of Wrestling की कि Voice Of Wrestling वॉइसलेस या फिर वॉइस ओवर बन चुका है, बट वो ह्यूज ह्यूज ही है सच में। अभी बताऊंगा उसके बारे में आपको। लेकिन गाइस स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम लोग स्मैकडाउन की व्यूअरशिप के साथ में। और स्मैकडाउन की व्यूअरशिप भाई ओवरनाइट नंबर्स 2.3 मिलियन आए हैं, जो कि बहुत बढ़िया है डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए नंबर्स। लास्ट वीक भी जो नंबर्स थे वो काफी अच्छे थे, 2.25 मिलियन थे, लेकिन इस बार 2.3 का जो नंबर है वो भी टाप दिया स्मैकडाउन की व्यूअरशिप ने। और स्मैकडाउन के लिए तो भाई ये रोड टू रेसलमेनिया में जैसी रेटिंग्स आनी चाहिए थी वैसी आ रही है, इस बात में कोई भी शक नहीं है। जबकि रोमन रेंस नहीं थे शो के ऊपर और उनको ना एडवर्टाइज किया था, बावजूद इसके रोमन रेंस वो सॉरी जो स्मैकडाउन है वो रोमन रेंस के बिना भी बहुत अच्छी तरीके से काम कर रहा है। हम चलते हैं गाइस अपनी अगली स्टोरी की तरफ और शायद हमको पता लग गया है इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू का रेसलमेनिया में क्या प्लान है। अब गुंथर इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप कंफ्यूजन काफी सारा है, लेकिन गाइस स्मैकडाउन के बाद जो स्मैकडाउन लो डाउन होता है ना शायद, हाँ ऐसे करके कुछ है, उसमें ड्रू मैकेंटायर ने चैलेंज कर दिया है गुंथर को। उन्होंने कहा मुझे गुंथर चाहिए और मुझे गुंथर की इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप चाहिए। अब जो हमने एक रूमर सुना था कि शायद W W Sheamus, Gunther and Drew McIntyre इन तीनों का ट्रिपल थ्रेट मैच बना के इसको रेसलमेनिया में कर सकती है, उसके चांसेस यहां से पूरे पूरे होते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन अभी आपको याद होगा मैंने आपको बताया कि डब्ल्यू डब्ल्यू का एक लाइव शो है, हाउस शो है, जहां पर एक twenty man battle royal match होने वाला है। वहां पे इवन मैंने आपसे भी कहा था कि अगर ब्रॉक लेसनर को करने का प्लान है तो शायद वो भी उसके अंदर इंसर्ट किए जा सकते हैं। तो फिलहाल तो ड्रू मैकेंटायर चाह रहे हैं चैंपियनशिप, लेकिन सिर्फ चाहने से नहीं होता, चाहे तो काफी सारे सुपरस्टार्स ने चैंपियनशिप मिलती नहीं है, तो ये एक आइडिया हो सकता है इसके साथ डब्ल्यू डब्ल्यू जा सकती है। फिलहाल ड्रू मैकेंटायर ने चैलेंज कर दिया गुंथर को रेसलमेनिया में इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए। रैंडी ओर्टन के बारे में गाइस हम लोग बात करते हैं और रैंडी ओर्टन के बारे में जो लेटेस्ट रिपोर्ट है वो ये है कि डब्ल्यू डब्ल्यू की जो मेडिकल टीम है उनके साथ कॉन्टैक्ट में आए हैं रिसेंटली रैंडी ओर्टन। अभी इसके बारे में गाइस कोई भी ऑफिशियल चीज हमको पता नहीं लगी है कि उनका टाइम पीरियड क्या होने वाला रिटर्न का, और ये भी नहीं पता कि वो जो मिले भी थे वो रिटर्न करने के लिए मिले थे या फिर सिर्फ जो इवेल्युएशन है वो हो रहा था रैंडी ओर्टन का। तो इस समय लग तो ऐसा रहा है कि शायद चांस नहीं है रेसलमेनिया से पहले रैंडी ओर्टन के आने का, क्योंकि जब कोई चीज़ होने वाली होती है तो वो कितनी ही बड़ी सीक्रेट हो उसके हमको कुछ ना कुछ, जैसे जल आग लगने से पहले, आग देखने से पहले, क्या बोल रहा हूँ, जैसे आग लगने से पहले धुआं उठता है, चिंगारी आती है, ये कहना चाह रहा हूँ मैं, तो वो चीज़ अभी तक कुछ हुई नहीं है रैंडी ओर्टन के साथ में, तो शायद हमको अभी इसके लिए थोड़ा सा वेट करना पड़ सकता है। बाकी अगर इसके बारे में कुछ और क्लियर पिक्चर, क्लियर आइडिया मुझे मिलता है तो वो तो मैं आपके यहाँ डेफिनेटली चैनल पर शेयर जरूर कर दूंगा। डोमिनिक मिस्टीरियो की बहन अलिया और बडी मर्फी, बडी मैथ्यूज, इनकी हम लोगों ने स्टोरी लाइन देखी थी टीवी पर, जहां पर आपको याद होगा डब्ल्यू डब्ल्यू ने इनको कपल दिखाने की कोशिश की थी, जो कि आइडिया उतना सक्सेसफुल नहीं रहा था। अब गाइस जो बडी मैथ्यूज यानी कि जो बडी मर्फी है उनको डेट कर रहे हैं, मतलब रिया रिप्ली को वो डेट करते हैं और टेलीविजन पर हमको रिया रिप्ली और डोमिनिक का ऐसा कपल वाला एंगल दिखाया जाता है। तो रिसेंटली क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पर डोमिनिक मिस्टीरियो से कि रिया रिप्ली की जो real life partner Buddy Matthews है उनके बारे में तुम्हारा क्या कहना है। तो उन्होंने ये कहा, मतलब सवाल तो ऐसे पूछा गया था कि अच्छा तुम टेलीविजन पर दिखते हो कि उनके पार्टनर हो लेकिन असली में वो हैं। तो इस पर जो डोमिनिक मिस्टीरियो उन्होंने कहा था कि भाई उसने उसने मेरी बहन को किस किया है, तो फिर so I don't know we might have some problems there family dynamic wise blah blah blah. कुल मिला के कहना ये चाह रहे हैं डोमिनिक मिस्टीरियो कि जो भी हो रियल लाइफ में टेलीविजन पर जब हम लोग आते हैं हमारी केमिस्ट्री काफी अच्छी है और जो सारी चीज़ें बहुत बढ़िया चल रही है मेरे और मामी के बीच में। तो ये तो भाई डोमिनिक मिस्टीरियो का कहना था, लेकिन बडी मैथ्यूज ने ट्विटर के ऊपर एक ट्वीट किया डोमिनिक मिस्टीरियो के लिए और वो कहते हैं यहाँ पे if Dom Dom keeps running his mouth I might be getting the same prison experience as him. अब इससे क्या कहना चाह रहे हैं बडी मैथ्यूज, वो ये कहना चाह रहे हैं कि भाई डोमिनिक मिस्टीरियो होके आया था ना प्रिजन में, एक अलग ही ट्रोल चलता रहता है, डोमिनिक कहते हैं मैं प्रिजन से होके आया हूँ, जबकि रियल लाइफ में हमको पता है ऐसा कुछ है नहीं, तो वो स्टोरी लाइन इसलिए और भी ज़्यादा फनी लगती है। तो बडी मैथ्यूज यहाँ पर ये कह रहे हैं कि भाई लगता है मुझे भी एक्सपीरियंस मिल जाएगा, यानी कि वो कुछ ऐसा हाल करने वाले हैं, कुछ ऐसी इलीगल चीज़, कुछ ऐसी राइट्स के अगेंस्ट चीज़ कर देंगे डोमिनिक मिस्टीरियो के साथ में कि उसकी वजह से उनको जेल जाना पड़ जाएगा। तो ये कुछ यहाँ पे इनका कहना है। अभी अगर बडी मैथ्यूज भी होते डब्ल्यू डब्ल्यू में तो शायद हो सकता था डब्ल्यू डब्ल्यू इस वाले स्टोरी लाइन एंगल को भी यूज़ कर सकती थी, बट वो है नहीं, तो सिर्फ अभी बातें सुनने में ही अच्छी लग रही हैं। डब्ल्यू डब्ल्यू की सेल के बारे में बात कर लेते हैं, बहुत ज़माना हो गया ऐसा लग रहा है बात नहीं की। वैसे डब्ल्यू डब्ल्यू तो मैंने भी खरीद ली है, आई बटन पर वीडियो होगी या फिर डिस्क्रिप्शन में जाके देख लेना। अब गाइस सऊदी अरेबिया का वही चीज़ हमको सामने है जो मैं आपसे स्पेकुलेट करके बोल रहा था कि मुझे नहीं लगता कि ये कहीं से भी प्रॉफिट बनाने के लिए सऊदी अरेबिया देख रही है, बल्कि वो सिर्फ डब्ल्यू डब्ल्यू जैसी बड़ी कंपनी को ग्रैब करना चाहती है, अपनी कंट्री के नेम के अंडर लाना चाहती है। तो डेव मैडसन ने इसके बारे में यही कहा कि डब्ल्यू डब्ल्यू कोई भी इस कंपनी से बिजनेस बनाने की नहीं सोच रही, बल्कि जो थिंकिंग है सऊदी अरेबिया को लेके पूरे वर्ल्ड वाइड या फिर ग्लोबली सारी कंट्रीज के अंदर कि भाई वो स्पोर्ट्स वाली चीज़ों से दूर रहते हैं, फिर वो ह्यूमन राइट्स वाली जो सारी चीज़ें होती है एक तरीके से उसको भी क्लियर करने के लिए और डब्ल्यू डब्ल्यू जैसी बड़ी कंपनी को अपने स्पोर्ट्स में जोड़ने के लिए सऊदी अरेबिया ऐसा करना चाहती है, पब्लिसिटी के लिए भी ऐसा करना चाहती है। तो ये सिंपली उनके पीछे रीजन है। और तभी मैं थोड़ा सा डरता हूँ ये सोच के कि यार अगर सच में उन्होंने खरीद ली डब्ल्यू डब्ल्यू तो फिर ऐसा हो जाएगा कि भाई उनको पैसे वैसे तो कमाने नहीं, अब जब उनको पैसे नहीं कमाने तो फिर ऐसा हो सकता है कि भाई वो कुछ भी कर लें डब्ल्यू डब्ल्यू में, तो फिर हो सकता है डब्ल्यू डब्ल्यू का कचरा हो जाए। बट अगेन अगर ट्रिपल एच कंट्रोल में रहते तो फिर वो अच्छी चीज़ होगी। सऊदी अरेबिया पैसे तो दबा के दे सकती है, हो सकता है किसी और बड़ी कंपनी से ज़्यादा दे दे डब्ल्यू डब्ल्यू को, और फिर हो सकता है डब्ल्यू डब्ल्यू उनके नाम हो जाए। अभी I think तीन चार महीने में ऐसा कुछ होगा डब्ल्यू डब्ल्यू के बिकने से रिलेटेड, तो हमको उस चीज़ का I think wait करना चाहिए। एलेक्सा ब्लिस ने गाइस एक ट्वीट किया अपने ट्विटर अकाउंट पर, जहां पर वो लिखती है वेयर is Alexa. और ये जो ट्वीट करने का टाइम है वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग है कि किस वजह से, क्योंकि हमने फायरफ्लाई फन हाउस में देखा था कि ब्रे वायट के अलग अलग कैरेक्टर्स थे मतलब अलग अलग नए नए ही कैरेक्टर्स से कुछ अलग अलग ही ब्रे वायट वहाँ पर कैरेक्टर्स को प्ले कर रहे हैं। अलेक्सा ब्लिस वहाँ पे कहीं भी नहीं थी तो शायद उसी के रेफरेंस में ट्वीट हो सकता है। और वैसे भी क्योंकि अलेक्सा ब्लिस टीवी पर भी नहीं आ रही तो हो सकता है ये इसी चीज़ को एड्रेस करने के लिए हो कि फैंस कह रहे हैं वेयर is Alexa, तो फिर मैं भी ट्वीट कर देती हूँ where is Alexa. I think WrestleMania से पहले तो उनका रिटर्न हो ही रहा है क्योंकि उनको तो कोई प्रॉब्लम है नहीं, डब्ल्यू डब्ल्यू ने उनको जानबूझ के टाइम ऑफ दिया है तो उससे पहले वो वापस जरूर आ जाएंगी। नेक्स्ट गाइस हम बात करते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू की उस प्लान के बारे में जो कि वो करना चाह रही है बाकी सुपरस्टार्स के साथ भी, जो उन्होंने सैमी ज़ेन के साथ किया है। सैमी ज़ेन के साथ उन्होंने क्या किया, उनका जो ओल्ड वाला थीम सॉन्ग है वो वापस लेके आ चुकी है डब्ल्यू डब्ल्यू, तो ऐसा बाकी सुपरस्टार्स के साथ भी आपको देखने को मिल सकता है। तो अगर आपकी लिस्ट में कोई एक ऐसा नाम है जिसका आप पुराना वाला थीम सॉन्ग को भी दोबारा से देखना चाहोगे तो आप लोग मुझे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हो। डब्ल्यू डब्ल्यू गाइस एक बड़ा इंटरेस्टिंग मैच करवाने वाली है। डब्ल्यू डब्ल्यू ने एक ट्रेडमार्क फाइल किया जिसकी वजह से ये चीज पता चली है कि डब्ल्यू डब्ल्यू एक jail house street fight match करवाएगी। अब ये क्या है, क्यों है, कैसे है, कहां होगा, कब होगा, इसके बारे में कोई जीरो आइडिया है। लेकिन गाइस अगर यहाँ पर कुछ स्पेकुलेट किया जाए तो स्ट्रीट फाइट का मतलब तो सिंपली पता है जहाँ पर रूल्स वगैरह इतने नहीं होते हैं, मतलब तुम कुछ भी उठा के उसके सिर में मार सकते हो। स्ट्रीट फाइट का मतलब वैसे तो कुछ और ही होना चाहिए था, लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू में थोड़ा सा मतलब इसका डिफरेंट है। अब जेल हाउस स्ट्रीट फाइट अगर मैं इसके बारे में कुछ आइडिया लगाने की कोशिश करूँ तो मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई एक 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 लिमिटेड एरिया होगा, जेल की तरह हो सकता है, ऐसे बार्स के पीछे है वो सुपरस्टार और वहां पे जाके सुपरस्टार लड़ रहे हैं जहां पर काफी सारा सामान होगा एक दूसरे को नुकसान पहुंचाने के लिए, तहस नहस करने के लिए। अभी कुछ आइडिया नहीं कि डब्ल्यू डब्ल्यू कहाँ के लिए करने वाली, लेकिन जैसे डब्ल्यू डब्ल्यू ट्रेडमार्क्स फाइल करती है ना तो पता चल जाता है। जैसे मैंने आपको कई बार बताया भी है कि डब्ल्यू डब्ल्यू ने इस नाम के लिए ट्रेडमार्क फाइल किया और ये एक सुपरस्टार के नेम के अंडर, जैसे मिशन का मैंने आपको रिसेंटली बताया था, तो इसी से यहाँ पे गिमिक मैच के अंडर में डब्ल्यू डब्ल्यू ने जेल हाउस स्ट्रीट फाइट नाम की जो टर्म है उसको अपने ट्रेडमार्क के अंदर किया हुआ है। तो देखते हैं ये क्या है और कब होता है, बट जितना मुझे समझ में आ रहा है मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। I think इस चीज़ के साथ डब्ल्यू डब्ल्यू अपने जो क्रिएटिव दिमाग है उसके घोड़े पूरी तरीके से खोल रही है, और वैसे भी ट्रिपल एच है तो नए नए ऐसे स्टिपुलेशन वाले मैचेस उनको करवाना पसंद है और शायद उसी चीज़ की ये then है। हम चलते हैं गाइस हमारी आज की नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की तरफ। Happy Sunday by the way आप लोगों को। और गाइस Roman Reigns का क्या होने वाला है आफ्टर रेसलमेनिया, आप डेव मेल्टजर ने इसके बारे में कमेंट किया और बड़ी अच्छी बात बोली उन्होंने। डेव मेल्टजर को यूजुअली लोग ट्रोल करते रहते हैं, लेकिन यहाँ पर उन्होंने बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ बोली जो कि बहुत नोट करने वाली है। अब उन्होंने ये कहा कि अगर Roman Reigns सपोज चैंपियनशिप हार भी गया एट रेसलमेनिया तो क्या इसका मतलब यह है कि Roman Reigns का एंड है? तो ऐसा नहीं होने वाला। डेव मेल्टजर ने यह कहा कि क्योंकि अब तक आइडिया ही Roman Reigns के चैंपियनशिप रेन को इतना लंबा रखने का यह था कि डब्ल्यू डब्ल्यू ने एक पॉइंट पर जाकर सोचा था कि Roman Reigns के अंदर रॉक का मैच भी होगा, अब क्योंकि वो मैच तो हो नहीं रहा और अगर वो रेसलमेनिया में नहीं हो रहा तो फिर समझ लो अगली रेसलमेनिया के लिए तो वो टल ही गया है। तो ऐसे में इतने लंबे टाइम तक Roman Reigns को चैंपियन रखने का मॉडर्न एरा में इतना कोई फायदा उनको नजर नहीं आ रहा। और फिर वो यहाँ पर यह भी कहते हैं कि अगर उन्होंने चैंपियनशिप हारे भी तो ऐसा नहीं है कि उनका डाउनफॉल शुरू हो जाएगा, क्योंकि कोडी रोड्स की जो स्टोरी लाइन है वो ही टाइटल जीतने की है। तो भले ही Roman Reigns के पास से चैंपियनशिप चली जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं होने वाला कि भैया बिना चैंपियनशिप के बिना चैंपियनशिप के Roman Reigns Roman Reigns है ही नहीं। हालांकि देखने में अजीब जरूर लगा कि यार रोमन रेंस के पास अब चैंपियनशिप नहीं है तो ये बंदा बड़ा अजीब सा लग रहा है, बट आई थिंक ये चीज़ नहीं होगी। डेव मेल्टजर ने काफ़ी सही चीज़ पॉइंट करी, क्योंकि अब रॉक तो है नहीं, अब मतलब आने नहीं वाले अगले रेसलमेनिया तक, तो फिर शायद इसको लेकर कुछ डिफरेंट चीज़ें अब डब्ल्यू डब्ल्यू करेगी रोमन रेंस के लिए। और ये भी इंटरेस्टिंग रहेगा देखना कि बिना चैंपियनशिप के डब्ल्यू डब्ल्यू रोमन रेंस को आने वाले टाइम में कैसे टॉप लेवल का सुपरस्टार बुक करती है। बाकी गाइस आज की जो वीडियो थी ये कितनी अच्छी लगी तो like share subscribe notification bell को ऑन कर दो and see you guys in my next video.